को देखिए भेटो को देखिए बच्चे बहुत कुछ सीख रहे हं बच्चे टीम वर्प करना सीख रहे हैं बच्चे दुसरों को हेल्प करना सीख टाइम मेनेजमेंट रहे हैं टाइम स्पेस मेनेजमेट might YouTube में आप result वीडियो में आपको बताए था कि आज का वीडियो बेसिकली कि इन रिलेटेड अन्-कोकिंग रिलेटेड होने वाला है तहां पर दो से छह साथ साल के बच्छे को किस तरह के किछन के प्रोसेस या कोकिंग के काम में यूज कर सकते हैं ताकि उनका लर्णिंग का प्रोसेस हमे तो यह बहुत अच्छा तरीका है बच्चों को आप इस प्रसेस में इन्वाल कि जब बच्चों को वैसे भी वाटर रिलेटेड गेम खेलना बहुत पसंद है तो मेकी टाइप ऑफ तिंग उन्हें फूट से मेजटेबल को अच्छे से धुलवाईए फिर उन्हें स्प्रेट क इस तरह से वह तो सीखी रहे हैं साथ में उनका एक प्रोसेस भी चल रहा है बच्चों को फूटेबल के नाम को लेका भी बहुत बना सकते हैं क्योंकि आप प्रोसेस करते हैं तो यह बहुत अच्छा तरीका है बच्चों को फूट चैनल का नाम सिखाने के लिए इसके साथ ही जुड़ावा है कि बच्चों को काउंटिंग भी सीखने को मिलेगा कितना लेमन आया है बेटा वह देखो कितने एपल्स हैं वह देखो कितने औरेंज इ हैं वह सब देखो कितने बनाना है तो इस तरह से बच्चे बहुत सारे चीजे एक साथ सीखते हैं इन लाइफ स्किल को अब धिरे-दिरे जरूर यूज़ करना सुरू कि जो मुझे बताई कमेंट सेक्शन में कि आपने यूज़ करना शुरू किया है कि नहीं पूर्थ विल पर मैट या नाटकिन कैसे लगाते हैं उसको भी आप उनकी रिस्पॉंसबिलिटी कि आपको यह फ्रूट ममा ने वाश कर दिया या अगर आपने भी वाश किया है तो जब यह ड्राई हो जाए तो इस फूट को उस वास्केट में जाके रख दीजिए यह भी राजवी बहुत ही अच्छा तरीका है जो मैं प्राक्टिस करती हूं राजवी केस में बॉइल डेक को मैं उसे चिलने के लिए देती हूं वह बहुत ही एक्साइट हो के सब के लिए करती है उसका फाइन मोटर स्किल भी डेवलप हो रहा है क्योंकि आप एक को एक हात में लेके और अ जब उसे बमन करता है ओमलेट खाने का या फ्रेंच टोस्ट खाने का तो मैं उसे उसका एक खुदी तोड़ने देती हूं विद पौपर सूपर विजिन मैं उसे बताई होगी कैसे तोड़ते हैं तो वो तोड़ती है उसे मिक्स करती है उसके अलावा वो जब बेकिन के प् मैं अगर कोई पैनकेक बनाती हूँ तो थारा मैं रडेडी हो गया है तो मैं से विस्कर हो वो एक करती है तो अगर केक क बंड़ रहा तो उसे भी में मैंनुवल इसकर से उसे उसकर आते है क्योंकि यो हमारा एलेक्ट्रॉनिक विसकर है वो बच्चों के लिए उतना सेफ नहीं होता है उसे ब्लेट्स होते हैं कट कर्थ उनके हाथ लिए जरूर इसकीजिए बच्छों को भी सक ने तरीका भी डेवलप होगा कि हाँ अगर इतना कम वाटर है तो हमें इसके लिए बड़े यूटेंसिल की जुरुत नहीं है तो बच्चों को विकाबलरी इंक्रीज हो रहा है और साथ में वो समझ रहें कि इसका यूसेज क्या है तो यूसेज के कारणी उनका इक क्रेटिविटी का डेपलेपन बहुत ही अच्छा होता है बच्चों का फूद मैनेजमेंट सिखाई है इसका बहुत ही सिंपल तरीका है अगर कोई ड्राइब फूड है तो उसको आप कैसे स्टोर करते हैं अगर कोई वएट फूड है तो आप उसको कैसे दो के ड्राइब करके स्टोर करते हैं Самil Controller'RE उग्प पूट है तो को फ्र फ्रिज में रखना है अगर अनियन है या पो टयट तो उसको आप बहार रखे ढख बच्चे बहुत तरीके से सिखते हैं कि किसका storage place कहा है तो basically हमारा यह purpose नहीं है कि बच्चों को यह सिखाना है यह तो सिखेंगे ही बच्चे धीरे देरे हमारे साथ involved के life skill तो सिखी रहे हैं secondly हमारा जो इसका मेन परपस है कि बच्चों का multi-purpose brain development हो सिर्फ उन्हें यह ना लखे कि focus is study study तो ही लेकि साथ में there are n number of things जो बहुत ही ज़रूरी है life में और जो हमें सीखना बहुत ही ज़रूरी है और in future हमारे लिए बहुत ही helpful होगा इसके अलावा मेरा एक खुद का एक फेवरेट है जो मैं उसे basic इटिकेट सिखाती हूं related to kitchen लाइक अगर कोई घर में guest आया है या पापा ही office से आया है I make sure that Rajvi पापा को एक glass of water दे या कोई guest आता है तो सबसे पहले उसे glass of water सर्फ करें साथ में अगर मैं कुछ snacks दे रही हूं तो मैं राजवी को बोलती हूं वह snacks आप जाके उपर करो चाहिए coffee में खुद लेके जाती because it is hot और बच्चे अगर balance खो देंगे तो उनके लिए तुरह dangerous हो जाएगा लेकिन कोई भी हल्का-फुलका snacks अगर आप गेस्ट को ऑफर कर रहे हैं करती हूं राजवी से ही सर्फ कर रहा हूं इससे वह बहुत कुछ सीखती है एक तो गेस्टिंग सीख रही है चाहत में यह भी सीख रही कि वी ओल्कम देगेस्ट open-heartedly and with lot of respect and thirdly जब कोई भी गेस्ट आते हैं और अगर उन्हेंने माली जे स्नाक्स का बोल है या प्लेट है या सौसरी है अगर उन्होंने खतम कर दिया है तो मैं राजवी को बोलती है राजवी help mamma अगर मैं उठा रही हूं तो वह भी मुझे कुछ कुछीजी उठा के help कर के kitchen तक ले जाने में help करती है she is too young for all this thing but slowly slowly she is learning अभी धीरे-धीरे ऐसा हो गया है कि अगर कोई आए और I am suppose I am occupied somewhere तो वह मुझे आकर बोलती ममा अंकल को पानी दो यह मुझे लगता है कहीं न कहीं धीरे-धीरे जो मैंने उसे learn कराया है कल्चर में डाला है प्रक्स कराया है चाहिए सब चीज उसी का असर है और जो कहीं न कहीं बच्चों के दिमांग में धीरे-धीरे बैट रहा है and they are learning and growing with this. So, आज का जो मैंने आपको यह वीडियो बनाया इसका परपस बस यहीं था कि आप अपने बच्चों को धीरे-धीरे simple simple processes में involved जरूर कीजिए आप यह मत सूचे कि मैं बच्चों को काम करा रही हूं यह काम कराने तक ही limit मत कीजिए इसका जो larger perspective है bigger picture को देखिए बच्चे बहुत कुछ सीख रहे हैं बच्चे टीम वर्प करना सीख रहे हैं बच्चे दूसरों को help करना सीख रहे हैं बच्चे responsibilities को jobs को share करना सीख रहे हैं बच्चों चीजों को रखना सीख रहे हैं घर का पूरा अपकीप सीख रहे हैं टाइम नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए तो मिलते हैं मेरे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए रेनु की तरफ से आप सभी को बाई बाई और प्लीज वी सेश